देश में एक बहस छिड़ी हुई है और ये बहस है उन शिक्षण संस्थाओं को लेकर जो देश में एक आधुनिक शिक्षा और संस्कार के साथ शिक्षा, सभी विषयों की शिक्षा, सर्वसमावेशी शिक्षा के क्षेत्र में सक्रिय हैं। ये शिक्षण संस्थाएँ हैं सरस्वती शिशु मंदिर। सरस्वती शिशु मंदिरों को लेकर यह बहस शुरू हुई है और बहस क्या शुरू हुई है? एक पार्टी के नेता, जो सबसे पुरानी पार्टी है, देश में दशकों तक उसने शासन किया है, उसके पदाधिकारी ने सरस्वती शिशु मंदिरों पर बयान दिया। बयान ये दिया कि शिशु मंदिरों में जो शिक्षा दी जाती है वो कट्टरपंथ की शिक्षा है और उन्होंने एक ऐसे देश से यहाँ की शिक्षा, वहाँ के विद्यालयों से तुलना कर दी जिसकी दुनिया भर में आलोचना होती है। इसके बाद देश भर में यह बहस छिड़ी कि आखिर उनकी बात में सच्चाई क्या है। तमाम इसके पक्ष में, बहुत सारे विपक्ष में बहुत सारे बयान आए। कुछ राजनीतिक नेताओं ने उनके बात का समर्थन किया, लेकिन अधिकांश उनकी पार्टी के नेता इस पर मौन साध गए। दूसरी ओर समाज के लोग सामने आए और उन्होंने उनकी बात का प्रतिकार किया। ये वो लोग थे जो ना तो संघ से जुड़े थे, ना भारतीय जनता पार्टी से जुड़े थे, ना शिशु मंदिरों से जुड़े थे, लेकिन उनका अनुभव था सरस्वती शिशु मंदिरों का। वे या तो शिशु मंदिरों के छात्र रहे या शिशु मंदिरों के अभिभावक थे या किसी अन्य कारण से विद्यालयों के संपर्क में आए थे। उन्होंने कहा कि शिशु मंदिरों के बारे में जो बातें कही जा रही हैं ये सब भ्रामक हैं। ये शिशु मंदिर राष्ट्र मंदिर हैं, शिक्षा के मंदिर हैं और भारतीय संस्कृति की शिक्षा देते हैं, एक श्रेष्ठ नागरिक का निर्माण करते हैं। नागरिक भी ऐसा जो अपनी योग्यता में, क्षमता में, हर क्षेत्र में सफल होने की क्षमता रखता हो, जिसके अंदर राष्ट्र प्रेम की भावना हो, जिसके अंदर भारतीय संस्कृति के संस्कार हों, ऐसी भावना से ओतप्रोत छात्रों का, नागरिकों का ये विद्यालय निर्माण करते हैं।
इस चर्चा के बाद पूरे देश में जो सरस्वती शिशु मंदिर चल रहे हैं, उनकी तरफ से, उनके छात्रों की तरफ से भी प्रतिक्रियाएँ आई, उनके पूर्व छात्रों ने प्रतिक्रियाएँ दी, विद्यालयों में शिक्षकों ने प्रतिक्रियाएँ दी। तो हमने भी ये निर्णय किया कि मौके पर जाकर हम सरस्वती शिशु मंदिरों में जाकर ये पड़ताल करें, ये जानकारी लें, बातें जो कही जा रही हैं उनमें कितना दम है, क्या सच्चाई है, शिक्षा कैसी है, जो आरोप लग रहे हैं उनमें क्या सच्चाई है, और जो शिशु मंदिर की शिक्षा के बारे में जो प्रशंसा की जा रही है उसको भी परखा कि आखिर सच्चाई क्या है, क्या वास्तव में ऐसी शिक्षा है। तो हमने कई विद्यालयों में जाकर, राजधानी के हम कई विद्यालयों में गए अपनी टीम के साथ, कैमरे के साथ, और वहाँ के जो छात्र छात्राएं हैं उनसे सीधे बात की। हमने शिक्षकों से बात की, आचार्यों से बात की, आचार्यों से बात की, प्रधानाचार्यों से भी बात की, अभिभावकों से भी बात की। तो वहाँ जाकर जो दृश्य देखा और जो सुना समझा वो वास्तव में चमत्कृत करने वाला था। जितनी प्रशंसा में शब्द कहे जाते हैं शिशु मंदिरों के, वहाँ व्यवस्था उससे भी अधिक अच्छी थी। हम जब विद्यालयों में पहुँचे, एक विद्यालय में पहुँचे, इंदिरा नगर के सेक्टर ए में सरस्वती विद्या मंदिर इंटर कॉलेज पहुँचे, तो सबसे पहले वहाँ एक पूर्व छात्र मिला। ये छात्र इस विद्यालय से इंटर पास करके गया था और इस समय बीएचयू का छात्र है, बीएचयू में शिक्षा ग्रहण कर रहा है। तो प्रधानाचार्य जी ने बताया ये छात्र मुस्लिम है। उस छात्र से बात की, उसने अपने विचार व्यक्त किए। इसी तरह जब हम अन्य विद्यालयों में गए तो जानकारी मिली कि यहाँ काफ़ी संख्या में दूसरे धर्मों के भी छात्र हैं, किसी तरह का भेदभाव नहीं है। शिक्षा पद्धति की जानकारी मिली और बालिका विद्यालय में पहुँचे, जो सरस्वती शिशु मंदिर योजना विद्या भारती के द्वारा संचालित होती है, वहाँ भी एक छात्रा मिली, यह भी मुस्लिम है। तो ये पाया कि जितने आरोप शिशु मंदिरों पर लगाए जाते हैं या लगाए गए हैं, ये सब निराधार हैं, इनमें कोई दम नहीं है। जो काम हो रहा है, जो शिक्षा दी जा रही है, ये राष्ट्र के लिए सर्वोत्कृष्ट शिक्षा है। और ये विद्यालय केवल शिक्षा नहीं देते, ये सेवा के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, ये सेवा की भावना से काम कर रहे हैं।
छात्रों का और छात्राओं का अपने विद्यालय के प्रति लगाव अद्भुत था। उनके अंदर एक समर्पण की भावना थी। उनके अंदर ऐसी भावना थी कि जैसे ये विद्यालय ही उनके घर हैं। ये सब हमने देखा और उसको कैमरे में रिकॉर्ड किया, उनसे बातचीत की। आज हम एक रिपोर्ट में इन सब विद्यालयों के प्रधानाचार्यों से बातचीत, शिक्षकों से बातचीत, आचार्यों से बातचीत, अभिभावकों से बातचीत और छात्र छात्राओं से बातचीत, पूर्व छात्रों से बातचीत पर देखेंगे एक विस्तृत रिपोर्ट। इससे हम और आप स्वयं एक धारणा बना सकते हैं। हम कोई विचार या कोई धारणा किसी पर थोपना नहीं चाहते। ये नहीं कहते कि आप जो हम कह रहे हैं उसे मान लीजिए। आप खुद सुनिए और देखिए और फिर उसके बाद अपनी धारणा बनाइए कि विद्या भारती द्वारा संचालित सरस्वती शिशु मंदिरों की जो शिक्षा है वो कैसी है और कैसे समाज और राष्ट्र की ये विद्यालय सेवा कर रहे हैं।
या कुन्देन्दुतुषारहारधवला।
आप अगर किसी विद्यालय में जाएँ, वहाँ के प्रांगण में प्रवेश करते ही भारत माता और सरस्वती का चित्र दिखाई दे तो समझ लीजिए यह सरस्वती शिशु मंदिर है, जिसका संचालन गैर सरकारी संस्था अखिल भारतीय विद्या भारती करती है। विद्या भारती विश्व का सबसे बड़ा गैर सरकारी शिक्षण संस्थान है। इन विद्यालयों में महान देशभक्त महाराणा प्रताप, वीर छत्रपति शिवाजी महाराज, अहिल्याबाई होलकर, रानी लक्ष्मीबाई, गुरु गोविंद सिंह, स्वामी विवेकानंद के चित्र कतार में लगे दिखेंगे। उनके नीचे संस्कृत में कुछ सूक्तियाँ लिखी दिख जाएँगी, जिनका अर्थ मानव कल्याण से जुड़ा होगा। प्रार्थना कक्ष में पहली प्रार्थना माँ सरस्वती की होगी।
या कुंदेन्दु तुषार हार धवला, या शुभ्र वस्त्रावृता, हे हंस वाहिनी ज्ञानदायिनी, अम्ब विमल मति दे। इनमें माता सरस्वती से जड़ता और अज्ञान के अंधकार को मिटाकर ज्ञान का प्रकाश भर देने की प्रार्थना की गई है।
हमारे भैया बहनों को ये भी बताया जाता है कि यहाँ पर शिक्षा के लिए आपको आना है और सेवा कार्य के लिए आपको जाना है। शिक्षार्थ आइए, सेवार्थ जाइए का भाव जागृत किया जाता है। इस भाव को लेकर के वो आ, समाज में जो भी दीन दुखी निर्बल वर्ग के लोग हैं उनके साथ अपनी पूरी तन्मयता के साथ, लगन के साथ कार्य करते हैं। हमारे पांच आधारभूत विषय हैं जिनमें शारीरिक शिक्षा, योग शिक्षा, संगीत शिक्षा, संस्कृत शिक्षा और नैतिक एवं आध्यात्मिक शिक्षा। इसके माध्यम से ही हम शारीरिक, प्राणिक, मानसिक, बौद्धिक एवं आध्यात्मिक विकास की जो बात करते हैं वो चरितार्थ हो पाती है। इसके अलावा हम सब पंचपदी शिक्षण पद्धति का प्रयोग करते हैं। इसमें अधीति, बोध, अभ्यास, प्रयोग और प्रसार ऐसे पद आते हैं। साथ ही समाज को जोड़ने के लिए हम चार आयामों के अंतर्गत काम करते हैं मुख्य रूप से। इसमें पूर्व छात्र परिषद है, विद्वत परिषद है, क्रिया शोध है और संस्कृत बोध परियोजना है। इनसे हम समाज को जोड़ने का भी काम करते हैं।
दोपहर में भोजन मंत्र ओम सह नाभवतु सह नव भुनक्तु सह वीर्यः करवावहे के साथ बच्चे भोजन करते मिलेंगे। शाम को विद्यालय बंद होने से पहले भी एक प्रार्थना होगी। यह सारी व्यवस्था बच्चों को भारतीय संस्कृति से जोड़ती है। इनमें कहीं भी किसी दूसरे धर्म को लेकर आक्षेप या आरोप नहीं है। दूसरे धर्मों का आक्षेप या आरोप लगाए जा रहे होते तो सरस्वती शिशु मंदिरों में अस्सी हजार से ज़्यादा मुसलमान और ईसाई छात्र पढ़ाई न कर रहे होते।
जय हिंद। मेरा नाम मोहम्मद सानू है। मैं सरस्वती विद्या मंदिर के इस पावन मंदिर का ही विद्यार्थी रहा हूँ। वर्तमान में मैं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से बीए प्रोग्राम कर रहा हूँ। और जो अभी हाल फ़िलहाल में मतलब न्यूज़ में ये चीज़ है कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने जैसा बोला है, हमारे विद्या मंदिर के स्कूलों की जो तुलना पाकिस्तान के उन मदरसों से की है जो आतंकवाद को मतलब बढ़ावा दे रहे हैं, दुनिया भर में आतंक पैदा कर रहे हैं, उनकी उ, उन जगहों से तुलना हमारे विद्या भारती मतलब की है, हमारे विद्यालयों की। तो मैं उनको ये चीज़ बोलना चाहूँगा कि हमारे यहाँ बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं होता है। और क्योंकि हमारे विद्यालय से, हमारे शिशु मंदिर से ऐसे कई सारे मतलब विद्यार्थीगण यहाँ से पढ़े हुए पूर्व छात्र निकले हैं हर एक क्षेत्र में, सेना के क्षेत्र में, प्रशासन के क्षेत्र में, खेल जगत में, खेल जगत में नवदीप सैनी और ऐसे करके मतलब बड़े नाम जो हैं, और हर एक क्षेत्र में मतलब हमारे विद्या विद्यालय से निकले हुए छात्र हैं। तो मैं उनसे निवेदन करना चाहूँगा कि हमारे विद्यालय के, हमारे विद्यालय का ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो भी विद्यालय हैं हमारे यहाँ के शिशु मंदिर, उनकी तुलना ऐसे जगहों से मत करें जो मतलब पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे आतंकवाद को मतलब एक तरीके से जन्म दे रहे हैं या एस्टेब्लिश कर रहे हैं, उसको बिज़नेस बना रहे हैं, उससे तुलना ना करें। धन्यवाद।
यहाँ पे शिक्षा के साथ संस्कार की भी शिक्षा दी जाती है। यहाँ पे हमारी प्रिंसिपल मैम हमें ये सिखाती है कि हमें प्रातःकाल उठना चाहिए और उसके बाद अपने माता पिता के चरण स्पर्श करना चाहिए। और यहाँ पे बहुत अच्छी शिक्षा दी जाती है। यहाँ के टीचर्स और प्रिंसिपल मैम सब लोग बहुत बहुत केयर करते हैं स्टूडेंट्स की और हम लोग भी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं अपने टीचर्स की। यहाँ पे शिक्षा दी जाती है जैसे कंप्यूटर की शिक्षा, साइंस एक्सेट्रा, जी के। यहाँ पे विज्ञान मेला भी लगते हैं जिसमें हम लोग पार्टिसिपेट करते हैं और उत्तीर्ण भी हुए हैं कई बार।
इन विद्यालयों में जिन महापुरुषों के चित्र लगे दिखते हैं, वह बच्चों में राष्ट्र प्रेम और देशभक्ति का संचार करते हैं। विद्यालयों में स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस उत्साह से मनाया ही जाता है। होली, दिवाली, रक्षाबंधन, विजयदशमी, वसंत पंचमी, शारदीय और वांस्तिक नवरात्र, विक्रमी नववर्ष और क्षेत्रीय पर्व तथा त्योहार भी परंपरागत तरीके से मनाए जाते हैं। इससे छात्र भारतीय संस्कृति और भारतीय परंपराओं से जुड़ते हैं।
यहाँ किसी प्रकार का जात पात हम लोग कभी जानते ही नहीं ये किस जात का बच्चा है। अब तो सरकार के यहाँ से भी पूछा जाता है कि ये जाति लिखिए, तो हम लोग भी लिखते हैं, नहीं तो पहले तो हम लोग जाति कभी जानते ही नहीं थे किस जाति का बच्चा है, न कोई भेदभाव। मुसलमानों के भी बच्चे, मुस्लिम वर्ग के भी गत वर्ष पाँच बच्चे पढ़ रहे थे। कोरोना काल में वो बच्चे नहीं आ रहे हैं, कोरोना काल में तो कोई नहीं आए इधर, तो पाँच बच्चे एक ही परिवार के, कई बार उनसे वार्ता हुई। यहाँ फोटो भी बहन जी का लगा हुआ था। बड़ी विद्यालय की तारीफ वो लोग भी करते हैं। वो भी बहनें आती थी बच्चों को छोड़ने के लिए, उनको बहुत अच्छा लगता था। कई बार उन लोगों ने आके कहा भी कि समाज में कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि ये मुसलमान बच्चों के साथ भेदभाव होता है और ये हिंदुओं के लिए है। तो हमने कहा नहीं बहन जी, यहाँ जो भी बच्चा आता है उसको हम भगवान का सच्चा स्वरूप मानते हैं, यहाँ कोई भेदभाव नहीं है। हाँ, हम राष्ट्रीयता की शिक्षा ज़रूर देते हैं, हम संस्कारों की शिक्षा ज़रूर देते हैं, माता पिता की बड़ों की बात मानो ये शिक्षा ज़रूर देते हैं, परोप की परोपकार की भावना आए ये शिक्षा ज़रूर देते हैं। तो ये विद्यालय अपने में एक विद्या भारती का अनोखा प्रयोग है।
हम लोग अपने विद्यालयों में बच्चों को जो आधुनिक शिक्षा होती है वो प्रदान करते हैं। हमारे विद्यालयों में सभी धर्मों के बच्चे, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी पढ़ते हैं।
और धर्म के नाम पर हम लोग ऐसा कुछ करते नहीं हैं, सिर्फ शिक्षण से तात्पर्य होता हमारा। हम बच्चों को ऐसी ऐसी शिक्षा प्रदान करते हैं जिससे कि हमारे बच्चे देश में, दुनिया के हर क्षेत्र में अपना नाम रोशन कर सकें, समाज के लिए समर्पित हों और संस्कारयुक्त शिक्षा देने का प्रयास किया जाता है। ये हमारा विद्यालय हाई स्कूल तक यूपी बोर्ड से मान्यता प्राप्त है। हमारे यहाँ लगभग 45 बच्चे मुस्लिम परिवार के, सिख भी बच्चे, क्रिश्चियन बच्चे भी पढ़ते हैं। हमारे यहाँ जो शिक्षा दी जाती है उसमें कंप्यूटर है, साइंस है, आधुनिक तरीके से उनको शिक्षा प्रदान की जाती है। वैदिक गणित भी उनको पढ़ाया जाता है, संस्कार भी सिखाए जाते हैं। इस तरह से इस तरह उनका विकास किया जाता है कि वो जीवन के हर क्षेत्र में कामयाब हो सकें और उनके अंदर ऐसी भावनाएँ भी होती हैं जो अपने देश के लिए आत्मीयता प्रदान करती है, अपने देश के लोगों के प्रति, समाज के प्रति और परिवार के प्रति उनके मन में सम्मान होता है।
यहाँ पर हम लोग खेलकूद के साथ साथ बच्चों के सर्वांगीण विकास पर महत्व देते हैं। मानसिक विकास के लिए अनेकों यहाँ पर प्रतियोगिताएँ होती हैं, छोटे बच्चों की भी होती हैं और खेलकूद खेलकूद होता है, फिज़िकल का पीरियड होता है, आर्ट का पीरियड होता है और क्राफ्ट का पीरियड होता है। उनमें रचनात्मक शक्ति का विकास करने के लिए साथ ही साथ हम लोग, ऐसा नहीं है कि हम लोग इंग्लिश नहीं पढ़ाते हैं।
अन्य विद्यालयों की अपेक्षा यहाँ पर किसी जब नवजात शिशु का अध्ययन प्रारंभ होता है तो इसके लिए इसके लिए पूजाएँ की जाती हैं, जो कि अन्य विद्यालयों में ऐसा नहीं होता है। और यही परंपरा और यही संस्कार हमारी प्राचीन आर्यवर्त के पहचान को उद्धृत करता है।
मेरा विद्यालय उन निजी विद्यालयों से कोसों दूर है जहाँ पे शिक्षा के नाम पे पाश्चात्य संस्कृति को सिखाया जाता है। हमारे विद्यालय में आचरण एवं नैतिक शिक्षा को किताबी ज्ञान से ज़्यादा महत्व दिया जाता है।
अब आइए देखते हैं कि इन विद्यालयों में पढ़ाया क्या जाता है। सभी सरस्वती शिशु मंदिरों में या तो प्रदेश के शिक्षा परिषद की पुस्तकें चलती हैं या फिर Central Board of Secondary Education CBSE का पाठ्यक्रम पढ़ाया जाता है।
सीबीएसई बोर्ड का पाठ्यक्रम चलता है। सीबीएसई के पाठ्यक्रम के अनुसार सभी प्रकार के विषय जो कॉमर्स और विज्ञान वर्ग के विषय हैं, हमारे यहाँ शिक्षा दी जाती है। प्रातःकाल वंदना में वंदना का सत्र होता है, जिसमें लगभग पौन घंटे का हमारा ये सत्र चलता है, जिसमें सभी प्रकार के नैतिकता की बातें, हमारे मोरल स्टोरीज़ के माध्यम से समाचार समाचार पत्र वाचन, बोध कथा के माध्यम से बच्चों के अंदर नैतिकता का विकास करने का प्रयास किया जाता है। मेडिटेशन की व्यवस्था है, योग शिक्षा की व्यवस्था है। इस प्रकार से बच्चों का सर्वांगीण विकास होता है। जैसा हम सभी जानते हैं, विद्या भारती का लक्ष्य है ऐसी शिक्षा प्रणाली का विकास करना जिससे हमारे बच्चों का नैतिक, आध्यात्मिक, मानसिक विकास हो सके और उसके लिए प्रातः वंदना से लेकर वंदे मातरम तक के विभिन्न बेलाओं में भैया बहनों का सर्वांगीण विकास करने का कार्य हम सभी करते हैं।
हमारा सिलेबस जो है, पाठ्यक्रम, वो एनसीईआरटी का है। एनसीईआरटी की बुक ही चलती है, जिसके अंतर्गत आधुनिक शिक्षा, विज्ञान की शिक्षा, गणित की शिक्षा, ये सभी विषयों, अंग्रेजी शिक्षा, ये सारे विषयों की जानकारी दी जाती है और शिक्षण किया जाता है। शिक्षा के साथ साथ हमारे भैया संस्कार युक्त हों, देश प्रेम की भावना उनके अंदर जागृत हो, सहयोग की भावना हो, इस ओर भी जोर दिया जाता है और इसका भी शिक्षण दिया जाता है। बालक और बालिकाओं में किसी प्रकार का कोई भेदभाव न हो, इसका भी ध्यान दिया जाता है। साथ ही साथ खेलकूद और अन्य गतिविधियाँ, इसके, इसका भी प्रशिक्षण दिया जाता है। एस जी एफ I के अंतर्गत हमारे भैया बहन खेलकूद में भी जाते हैं। एस जी एफ I का सातवां स्थान पूरे विश्व में है। उसमें हमारे भैया विभिन्न करतब दिखाकर खेलकूद में भाग लेकर स्थान को प्राप्त करते हैं। हमारा विद्यालय जो कि यहाँ लखनऊ महानगर में स्थित है, इसके साथ साथ ये भी है कि हमारे विद्यालय में आने वाली बालिकाओं की सुरक्षा पे, उनके सम्मान पर भी विशेष ध्यान दिया जाता है और उनके आहार विहार, उनके वेशभूषा, इन सब सब कुछ संस्कार युक्त हो और इसके लिए भी हमारे विद्यालय में विभिन्न कार्यक्रमों का भी आयोजन होता है। कन्या भारती एक है, उसमें क्या होता है कि उसमें बहनों को नेतृत्व करने की क्षमता का विकास किया जाता है। उसमें विभिन्न पद हैं जिसमें बहनें कन्या भारती में पदाधिकारी रहती हैं, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, सेनापति, इन सब दायित्वों का निर्वहन करने की क्षमता का भी विकास उसमें किया जाता है। साथ ही मातृ सम्मेलन, मातृगोष्ठी, माता पुत्री सम्मेलन के माध्यम से भी समाज में संस्कारों को जागृत करने का कार्य भी किया जाता है।
ऐसा नहीं कि हमारे बच्चे और बाहर फील्ड में नहीं कामयाब हो सकते हैं। बच्चे हमारे हर फील्ड में गए हैं। बच्चे कंप्यूटर की भी शिक्षा लेते हैं, बच्चे लैब में भी जाते हैं, हर वर्ग से हम उनको शिक्षित करते हैं बच्चों को अपने।
यहाँ के टीचर्स बहुत कोऑपरेटिव हैं। कुछ भी क्वेश्चंस पूछ लेते हैं हम लोग तो उसको सही से हम लोग को समझाते हैं और अच्छे से हम लोगों को पढ़ाते हैं।
हाँ, टीचर बड़े कोऑपरेटिव हैं, सारे लोग हेल्प करते हैं, प्रिंसिपल मैम बहुत अच्छे से बात करती हैं और बच्चे यहाँ पढ़ने के बाद जिम्मेदार और संस्कारी बनते हैं।
यहाँ जितने भी विद्या टीचर्स हैं, प्रिंसिपल हैं, कोई भेदभाव नहीं है, बहुत कोऑपरेट किया जाता है बच्चों के और हमारे बच्चे बहुत पढ़ने में अच्छे हैं।
सरस्वती शिशु मंदिर की जो पढ़ाई है, मैं बचपन से यहाँ से जुड़ा हुआ हूँ।
और मेरे साथ के मित्र जो हैं, आज बड़े बड़े कॉलेजों में प्रोफेसर हैं, कोई कई इंजीनियर हैं, उनको देखते हुए मैंने अपनी बेटी की पढ़ाई सोचा यहाँ कराई जाए।
सरस्वती शिशु मंदिरों का संचालन करने वाले विद्या भारती अखिल भारतीय शिक्षण संस्थान का अपना कोई निजी पाठ्यक्रम नहीं है। किसी भी प्रदेश के शिक्षा परिषद या सीबीएसई के पाठ्यक्रम में कट्टरपंथी शिक्षा को कोई स्थान नहीं दिया गया है। इससे स्पष्ट है कि सरस्वती शिशु मंदिरों में दी जाने वाली शिक्षा भी कट्टरपंथी नहीं है।
इस संस्थान के बारे में कुछ लोग जो इसका विरोध करने वाले जो बताते हैं कि यहाँ पर ऐसी शिक्षा दी जाती है जो एक कट्टरवाद और आतंकवाद जैसे शब्द से इसको कुछ लोग कहते हैं तो मैं उनका बहुत कड़ी निंदा भी करता हूँ ऐसे लोगों को और उनको आमंत्रित करता हूँ कि वो स्वयं आकर के इन संस्थानों की दिनचर्या देखें कि यहाँ प्रातःकाल से सायंकाल तक क्या शिक्षा दी जाती है।
राहुल गांधी जी मुझे लगता है कि विदेश दौरे पे वो ज़्यादा छुट्टियाँ मनाने जाते हैं और इसीलिए उनको विदेशी स्कूलों के बारे में ज़्यादा जानकारी है। लेकिन ये बहुत ही दुखदाई बात है कि इतने बड़े उसकी पार्टी का के जो है अध्यक्ष हैं या उसके उसमें भविष्य के रूप में वो देखे जाते हैं, उनको अपने ही देश के बारे में जानकारी नहीं है।
सभी भैया बहनों को शारीरिक शिक्षा, नैतिक शिक्षा, योग शिक्षा, संस्कृत शिक्षा का ज्ञान कराया जाता है। किसी प्रकार की विशेष वर्ग के लिए शिक्षा नहीं दी जाती है।
विद्या भारती में मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि अधिकांश 200 से 300 भैया बहन मुस्लिम के पढ़ते हैं। विद्या भारती में कहीं कोई भेदभाव की भावना नहीं पैदा की जाती। इसमें सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रीयता और भारतीयता सिखाई जाती है।
और यहाँ पे समानता की भावना तो बहुत दिखाई जाती है। अगर किसी का भी फेस्टिवल होता है, जैसे हम हिंदूज़ हैं तो हमारे फेस्टिवल थे तो हमें वो हॉलीडे तो मिलता है, लेकिन सबके फेस्टिवल पे भी मिलता है। यहाँ पे समानता की भावना सबसे ज़्यादा यही जागृत करती है, because हम सब भारतीय हैं।
इन विद्यालयों में कट्टरपंथी शिक्षा दी जा रही होती या कट्टरपंथ को प्रश्रय मिल रहा होता तो आज विद्या भारती के देश भर में चौबीस हजार एक सौ अट्ठासी विद्यालय न होते। उनमें पढ़ने वाले छात्रों की संख्या पैंतीस लाख दस हजार नौ सौ अट्ठावन न होती।
यहाँ शिक्षा के साथ साथ संस्कारों की शिक्षा दी जाती है, जो मेन है नैतिकता, सामाजिकता, आध्यात्म और उसके आयाम हम लोग देखते हैं। तो जैसे हम लोगों के यहाँ से बच्चे जो पढ़ कर के जाते हैं वो विभिन्न संस्थाओं में, आई आई टीज़ में, मेडिकल कॉलेज, एम्स में, वहाँ भी जो है इन संस्कारों को जो है करते हैं। तो शैक्षिक रूप से तो आगे बढ़ते ही हैं, नैतिक और सामाजिकता आध्यात्म की दृष्टि से भी वे आगे रहते हैं।
और बच्चे हमारे जो है मेरिट में हर साल आते हैं, पढ़ाई में भी कोई ऐसा नहीं, साइंस में, टेक्नोलॉजी में, मैथमेटिक्स में, कंप्यूटर साइंस में, सब में, यहाँ तक कि सिविल सर्विसेज में और पीसीएस वगैरह में भी वो अपना स्थान बनाए रखते हैं।
अगर जिसने भी टिप्पणी की हो कि यहाँ आतंकवाद की पढ़ाई होती है, ये एकदम गलत है। आप चाहें तो यहाँ पे आके देख सकते हैं, यहाँ पे शिक्षा दी जाती है और शिक्षा के साथ संस्कार भी शिक्षा तो हर किसी स्कूल में मिल जाती है, लेकिन जो संस्कार सरस्वती विद्या मंदिर के हैं वह किसी और विद्यालय के नहीं हैं।
यहाँ पर सभी धर्मों को समानता दी जाती है, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम, कोई में भेदभाव नहीं किया जाता है। अतः मैं अंत में ये कहना चाहती हूँ कि विद्या भारती सभी शिक्षण संस्थाओं में सर्वश्रेष्ठ है।
बताऊँ तो मैं नर्सरी से पढ़ रहा हूँ और जो भी मैंने इस स्कूल से आज तक पाया है, मैं उसका हमेशा ऋणी रहूँगा और उसको अपने जीवन में कभी नहीं भूलूँगा।
इस विद्यालय के बारे में बताना चाहता हूँ कि ये विद्यालय शिक्षा ही नहीं, साथ में संस्कार भी देता है, जो हमारे जीवन के लिए बहुत उपयोगी है। हम शिक्षा प्राप्त करके उसको अपनी लाइफ में किस तरह से यूटिलाइज़ करते हैं, उसकी उपयोगिता क्या है और किस तरह से अपने देश के लिए और समाज के लिए कुछ कर सकते हैं, हम लोगों को ये सिखाया जाता है।
बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं, जैसे कि आप समाज में कैसे रहें, आपको नैतिक शिक्षा सिखाई जाती है यहाँ पे और सामाजिक शिक्षा सिखाई जाती है। आप लोगों से कैसे विनम्र भाव से अपने आप को अपने मतलब आप कैसे विनम्र भाव से बोलें।
हमने देखी सरस्वती शिशु मंदिरों के व्यवस्था पर, वहाँ के शिक्षा पर, वहाँ कैसे संस्कार दिए जाते हैं, इस पर एक रिपोर्ट और सुना वहाँ आचार्यों को, प्रधानाचार्यों को और छात्र छात्राओं को। अब आप तुलना कीजिए, देखिए कि देश भर में तमाम लाखों की संख्या में, कई लाख की संख्या में मिशनरी स्कूल भी चलते हैं। कुछ तमाम संस्थाएँ हैं जो विद्यालय संचालित करती हैं, कुछ निजी क्षेत्र के लोग संचालित करते हैं, सरकारी योजनाओं से भी संचालित होते हैं और ये सरस्वती शिशु मंदिर भी संचालित होते हैं। इस रिपोर्ट को देखने के बाद आप तुलना कीजिए और जिन लोगों ने आरोप लगाए हैं उनको आप भी जवाब दीजिए, आप भी बताइए कि आप झूठ मत परोसिए, आप भ्रम मत फैलाइए, आप समाज को गुमराह मत करिए। जो लोग राष्ट्र सेवा कर रहे हैं, समाज सेवा कर रहे हैं और समर्पित भाव से काम कर रहे हैं, अगर उनकी प्रशंसा नहीं कर सकते हैं तो झूठे आरोप भी मत थोपिए। इससे आपकी अपनी साख खराब होती है, आपकी अपनी विश्वसनीयता समाप्त होती है, समाज पर इसका कोई प्रभाव नहीं होगा। समाज अच्छा बुरा में अंतर करना जानता है, क्या ठीक है क्या गलत है, इसकी पूरी समझ है। इसलिए हमने आज ये रिपोर्ट प्रस्तुत की, हमने लोगों से बात की। सरस्वती शिशु मंदिर योजना विद्या भारती के नेतृत्व में जिस तरह संचालित हो रही है, ये आगे भी इसी तरह से फलीभूत होती रहेगी। इन शुभकामनाओं के साथ इन विद्यालयों के प्रधानाचार्यों, प्रबंध समितियों और सभी शिक्षकों, आचार्यों, आचार्यों सबका हम आभार भी व्यक्त करते हैं कि उन्होंने हमें इस रिपोर्ट को तैयार करने में बहुत सहयोग दिया, अत्यधिक सहयोग दिया और हर तरह की जानकारी उपलब्ध कराई। इसके लिए एक बार फिर हम उनका आभार व्यक्त करते हैं। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएँ।